So hello all of you guys, welcome to my YouTube channel study material A to Z. Airforce group C 2021 guys, बहुत से कैंडिडेट लगातार मुझे कमेंट कर रहे हैं, क्योंकि ये जो आपका जो कमेंट है ये सबसे ज़्यादा जो कि पूछा जा रहा है कि सर ADMIT CARD किन का आएगा, क्योंकि वहां पे जो स्पष्ट आपका मेंशन नहीं किया गया है, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके अंदर कहीं पर भी मेंशन नहीं किया कि ADMIT CARD किन का आएगा। और यहाँ पे देखिए जो अभ्यर्थी फॉर्म डाल चुके हैं वो भी पूछ रहे हैं, और जो नहीं डाले हैं उनका भी पूछना है कि सर क्या मैं फॉर्म डाल दूं कि मेरा डेफिनेटली जो कि ADMIT CARD आ जाएगा क्या। तो यहाँ पे जो सबसे ज्यादा सवाल है इसी के रिगार्डिंग है। तो गाइज इसी के बारे में आज हम इस वीडियो को रखे हैं और इस वीडियो के अंदर सब कुछ जो कि हम डिटेल से बात करेंगे। और आज के बाद आप ADMIT CARD का नहीं पूछोगे और अपनी तैयारी को दुगने रफ्तार से दोस्तों आप बढ़ा दोगे। तो गाइज यही आज जो कि आपको जो कि एक मोटिवेशन होगा, यही आपका एक वीडियो का टारगेट है। तो गाइज यही आपको बताना है। तो चलिए गाइज मिलते हैं आपके साथ और इसी वीडियो के साथ। और देखिए मेरे से किस प्रकार से जुड़ पाओगे वो चीज जो कि बताना बहुत जरूरी है, मैं वो बता देता हूं, फिर हम चलिए हम वीडियो को continue करते हैं। चलिए नाउ तो गाइज वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको जो कि Telegram का लिंक मिल जाएगा और यहाँ से जब आप दोस्तों ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे जो Telegram को ज्वाइन कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पे जो कि पीडीएफ हो गई, आपके नोट्स हो गए, सब कुछ जो कि मैं यहाँ पे प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। और उसके बाद दो, दोस्तों आपका जो सवाल है कि हम बात किस प्रकार से करें, तो ये आपके लिए एक पब्लिक ग्रुप बनाया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे मेरे नंबर मेंशन किए गए हैं। ये नंबर सिर्फ इसलिए मेंशन किए होते हैं कि आप पर्सनली मेरे से कुछ मतलब बोलना चाहो तो आप बोल सकते हो। तो ये चीज़ जो कि आपके लिए है और आप डेफिनेटली ज्वाइन कर लोगे उम्मीद करता हूँ। तो चलिए गाइज अब देखिए व्हाट्सएप ग्रुप का बिल्कुल आप क्वेश्चन ना करें, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप मैंने नहीं बनाए हैं और मैंने छोड़ दिया है, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप से दोस्तों आपकी डाटा जो सिक्योरिटी नहीं रहती है, हर वीडियो में बोलता हूँ, लेकिन जो अभ्यर्थी नए जुड़ते हैं उनको बताना ज़रूरी होता है। तो जो भी अभ्यर्थी नए हैं, जो भी भाई नए हैं, तो दोस्तों आप जो समझ सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप का आपको यहाँ पे Telegram ही बेस्ट है और Telegram आपको ज्वाइन करना है। अब चलिए गाइज हम अपने टॉपिक पे आते हैं। तो गाइज आपका सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि सर कि हर कैंडिडेट का क्या ADMIT CARD आएगा जो ग्रुप सी के लिए जो कि आपका अप्लाई किया है। और ये प्रोसेसर जो लगभग आपको पता है सभी को, ये 22 मार्च के पोस्ट चलने वाली है जो पूछ रहे थे अभ्यर्थी। तो गाइज ये जो प्रोसेस है वो 22 मार्च तक चलेगी, लेकिन यहाँ पे ये कोई भी कंफर्म नहीं कहा गया कि 22 मार्च तक चलेगी, आपको 30 डेज का जो कि टाइम दिया गया था। तो आपका ये डाउट सभी का है, लेकिन जितने भी भाई है जिन्होंने फॉर्म डाल दिया है और आगे भी अभी डालना चाहते हैं क्योंकि समय है अभी तक जो कि ओपन पड़ा है, तो आप डालो, ज्यादा से ज्यादा डालो। और आपके जो ADMIT CARD होगा वो यहाँ पे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसके अंदर कहीं पर भी ये मेंशन नहीं किया गया है कि आपका ADMIT CARD PERCENTAGE बेस पे आएगा। और इतना मैं श्योर हूं कि गाइज आपके जिस भी Candidate के 50% जो कि प्लस नंबर है उन Candidate का ADMIT CARD आएंगे, क्योंकि आपकी एक भर्ती को छोड़कर जो आपकी एक वैकेंसी जो कि क्लियर की गई थी उस वैकेंसी को छोड़कर जो आपकी रैली हो, हुई, हुई थी आपके स्टेट वाइज हुई थी, तो उनके अंदर आपके जो कि PERCENTAGE का मैटर रखा गया था। लेकिन अब जितने भी यहाँ पे जो एयरफोर्स की भर्ती हो रही है उसमें कोई भी PERCENTAGE जो नहीं कर रहा है, तो आप अभी भी दोस्तों तैयारी करना स्टार्ट कीजिए। और अभी तक नहीं किया है तो क्योंकि ADMIT CARD सबका आएगा, और ADMIT CARD कब आएगा तो ADMIT CARD आपके ये जो प्रोसेस है वो लगभग 30 डेज तक चलने वाली है। हो सकता है कि थोड़ी पहले जो कि बंद हो जाए या फिर 2 दिन आपके एक्स्ट्रा टाइम भी हो सकता है। तो उसके बाद क्या होगा कि उनको एनालिस किया जाएगा कि क्या-क्या प्रोसेस किसने क्या कुछ मतलब डाला है, और उसके आधार पे अपना एड्रेस देखा जाएगा, उस एड्रेस के आधार पे आपको ADMIT CARD दिए जाएंगे। अब ADMIT CARD आपको एड्रेस होगा और हो सकता है कि आपके जो आपने स्टेशन नियर स्टेशन दिया है तो उसके आपके पास में आ जाए, तो ये प्रोसेस है। और उसके अलावा मैंने बहुत सारे वीडियो आपको इसके रिगार्डिंग दिए हैं। तो ये सिर्फ ये मोटिव है कि आपका जो ADMIT CARD है वो सभी का आएगा। तो आपको किसी भी Candidate को ये नहीं सोचना है, आपको तो अभी से ये लग जाना है कि आपके, और देखिए मैं तो जहां तक हूं वो श्योर हूं, लेकिन अब कोई भी अपडेट कर देते हैं ऐसा कि आपके ADMIT CARD के रिगार्डिंग कि आपका PERCENTAGE बेस पे ही आएगा, तो आपको अपडेट किया जाएगा। बट अभी तक आपका यहाँ पे क्योंकि यार इतना वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से भर्ती आती है, वैकेंसी आती है, उसके थोड़े ही डेज बाद जो कि यहाँ पे परीक्षा जो आपका एग्जाम जो है वो स्टार्ट हो जाना स्टार्ट हो जाता है। तो आपको इस चीज को लेकर ग्रुप सी को बहुत अच्छे से अब तैयारी करनी चाहिए। और मैंने जो कि आपको पीडीएफ भी देता रहता हूं, तो आप Telegram को जाकर ज्वाइन करो, और जो भी नए हैं भाई उनको सभी का वेलकम, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा गाइज। इसी प्रकार, क्योंकि जिस प्रकार से आपने उस वीडियो के अंदर जो प्यार दिया है ना, वो बहुत ही दोस्तों मुझे जो कि गदगद करने वाला था, और आपने सभी को थैंक्स उस वीडियो में बहुत अच्छा आपने जो कि रिस्पॉन्स किया है। तो गाइज हम जो कि लास्ट तक आपके साथ हैं, और जब तक आपकी ज्वाइनिंग नहीं होगी तब तक हम।